हेलो जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल 4apki Success। दोस्तों इस वीडियो में भी हम कंटिन्यू करेंगे हिस्ट्री के क्वेश्चंस को। और आपसे पिछला वीडियो में पूछा गया था कि ये 30 प्रश्न जो हम करते हैं, शानदार 30 प्रश्न, इसको 40 प्रश्न कर दिया जाए तो मैक्सिमम ने जो है कमेंट यस में करा है, यानी कि कर देना है। तो फ्रेंड्स अभी तक जो हमारे पीडीएफ जो टाइप हो चुके हैं, तो 2-3 और पीडीएफ जो है वो टाइप ऑलरेडी कर दिए जा चुके हैं 30-30 क्वेश्चन के ही, तो उन्हें हम ख़त्म कर लेते हैं, 2-3 पीडीएफ और होंगे, उसके बाद जो है हम 40 क्वेश्चन करके करेंगे हर वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, सारे प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हैं, आपके आने वाले आगामी परीक्षाओं में जरूर प्रश्न इससे देखने को मिलेंगे। पहले प्रश्न से शुरू करते हैं कि प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा स्थित है। तो प्रसिद्ध संगीतज्ञ जो तानसेन थे उनका मकबरा कहाँ पे स्थित है? तो यह स्थित है ग्वालियर में। कहाँ पे? ग्वालियर में। आपको बता दें इन तानसेन के बारे में, तानसेन शुरुआत में जो है रामचंद्र सिंह, जो राजा रामचंद्र सिंह थे उनके दरबारी संगीतज्ञ हुआ करते थे। बाद में ये तानसेन जो है साठ वर्ष की उम्र में, पंद्रह सौ बासठ में साठ वर्ष की उम्र में इन्होंने अकबर को ज्वाइन कर लिया, यानी कि अकबर के दरबार में ये जो है संगीतज्ञ बन गए। तो याद रखिएगा साठ साल की उम्र में पंद्रह सौ बासठ में ये अकबर के जो है दरबारी संगीतज्ञ बन गए। और शुरू में ये किनके दरबारी संगीतज्ञ थे? तो रामचंद्र सिंह के थे। इनकी मृत्यु के बाद इनका मकबरा जो है वह ग्वालियर में बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुलबदन बेगम पुत्री थी। तो ये गुलबदन बेगम बहुत पॉपुलर है, क्यों? इससे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि गुलबदन बेगम के द्वारा जो रचना की गया था, किया गया था, कौन सी चीज़ का रचना किया गया था, कौन से पुस्तक का? तो गुलबदन बेगम ने ही जो है हुमायूं नामा लिखा था। कौन सा हुमायूं नामा किनके द्वारा लिखा गया था? तो गुलबदन बेगम के द्वारा। और ये गुलबदन बेगम जो थी यह बाबर की बेटी थी। किनकी थी? बाबर की पुत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो मुगल प्रशासन में जो है जिले को, जिला जो एक यूनिट के रूप में काम करता था, इसे किस नाम से पुकारते थे? तो मुगल प्रशासन में जिला को सरकार बुलाया जाता था। क्या बुलाया जाता था? सरकार। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार हैं? तो औरंगजेब के द्वारा किस सिख गुरु की मृत्यु कर दी गई थी, किस सिख गुरु की हत्या कर दी गई थी? तो याद रखिएगा गुरु तेग बहादुर की हत्या जो है औरंगजेब के द्वारा की गई थी। और ये और यह औरंगजेब जो था, सॉरी, यह जो गुरु तेग बहादुर थे यह सिखों के नौवें गुरु थे। कौन से? नौवें गुरु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत के मुगल शासक बनने पर जहीरुद्दीन मोहम्मद ने डैश नाम रखा। तो भारत के मुगल शासक बनने के बाद ये जहीरुद्दीन मोहम्मद, इन्होंने कौन सी उपाधि धारण की? तो इन्होंने जो है बाबर की उपाधि धारण की थी। ठीक है, जहीरुद्दीन मोहम्मद ने ही बाबर की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद जिसके निर्देशन में हुआ वह है। तो देखिए, आपको पता है कि अकबर के काल में जो है महाभारत का फारसी में अनुवाद किया गया था, तो यह किसके निर्देशन में हुआ था? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, यह जो है अबुल फजल, अबुल फजल और फैजी, ये दोनों के दोनों जो है अकबर के क्या थे? कवि थे, दरबारी कवि थे। और ये दोनों के निर्देशन में जो है महाभारत को फारसी लैंग्वेज में जो है अनुवाद किया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बी एन सी, यानी कि अबुल फजल और फैजी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो आपको पता है जामा मस्जिद जो दिल्ली में स्थित है वो बहुत ही प्रसिद्ध है और इसका निर्माण, निर्माण जो है शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा? शाहजहां के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न मुसलमान विद्वानों में से हिंदी साहित्य के लिए किसका सबसे बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है? तो आ, हिंदी साहित्य को विकसित करने में उसमें सबसे बड़ा योगदान कौन से मुसलमान विद्वान ने दिया था? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, अब्दुल रहीम खाने खाना। किसों ने? अब्दुल रहीम खाने खाना। इन्हीं को हम शॉर्ट में रहीम कहते हैं। क्या कहते हैं? रहीम के नाम से यही पॉपुलर है। जनरली लोग जो है भारत में रहीम रहीम बुलाते हैं इन्हीं को। इनका मूल नाम क्या था? अब्दुल रहीम खाने खाना। और इन्होंने ही जो है भारत में हिंदी साहित्य के विकास में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। प्रश्न नंबर आठ का आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हल्दी घाटी युद्ध जो कि पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था, इसके पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देखिए हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में जो हुआ था, इसको, इस युद्ध को कराने का मुख्य उद्देश्य यह था, जो राणा प्रताप जो थे, कौन? राणा प्रताप, उनको जो है अपने अधीन में अकबर लाना चाहते थे। ठीक है, राणा प्रताप को अपने अधीन में अकबर लाना चाहते थे, इसी कारण हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार था। तो मुगल सम्राट अकबर के समय सबसे जो है प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? यह थे दसवंत। कौन थे? Daswant, option B. Next question है कि शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? तो देखिए शेर शाह के बचपन का नाम था फरीद खान। क्या था? फरीद खान। इसी, इस शेर शाह को ही हम लोग क्या बुलाते हैं? फरीद खान। और इसी को शेर खान के नाम से भी बुलाते हैं। किस नाम से? शेर खान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शेर खान, शेर शाह को उसके पिता हसन खान ने एक जागीर के प्रबंधक के रूप में नियुक्त किया था, वह जागीर थी। तो शेरशाह ने जो है वो शेरशाह के पिता ने हसन खान जिनका नाम था, उन्होंने शेरशाह को एक जागीर के प्रबंधन के रूप में, जो प्रबंधक यानी कि मैनेजर के रूप में जो नियुक्त किया था, ये कहाँ की जागीर थी, वो कहाँ के जागीर थे? तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, ठीक, कहाँ के? सासाराम के, ठीक है, सासाराम के जागीर थे, वहाँ के प्रबंधक के रूप में शेर खां को उसके पिता ने जो है इन्हें नियुक्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण बिहार का वास्तविक शासक बनकर शेर खां ने उपाधि धारण की। तो दक्षिण बिहार का जो है वास्तविक शासक बनकर शेर खां ने जो है कौन सी उपाधि धारण की इन्होंने? तो इनके द्वारा जो है हजरत आला, इसके द्वारा हजरत आला की उपाधि धारण की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन था? Very important question. Abdul Hamid Lahori जो है भारत के इतिहास के संदर्भ में ये कौन था? याद रखिएगा अब्दुल हमीद लाहौरी शाहजहां के शासन का एक राजकीय इतिहासकार था, ठीक है, ऑफिशियल हिस्टोरियन था यह, राजकीय इतिहासकार कौन? अब्दुल हमीद लाहौरी। किसके समय? शाहजहां, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि मुगल काल में निम्न बंदरगाहों में से किसको बाबुल मक्का कहा जाता था? तो बाबुल मक्का के नाम से आ, कौन सा बंदरगाह जो है प्रसिद्ध था? याद रखिएगा सूरत के बंदरगाह को जो है वह बाबुल मक्का कहा जाता था, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख था। तो देखिए अकबर के शासनकाल में जो है दोबारा से जो गठन किया गया था किस चीज़ का? केंद्रीय प्रशासन तंत्र का। उसके अंतर्गत जो सैनिक विभाग है उसका मुख्य को क्या कहते थे? उसके मुख्य को हम मीर बख्श कहते थे, मीर बख्श या Mir Bakshi, option B. Next question है कि किस अभियान के समय अचानक बारूद में विस्फोट हो जाने के कारण शेरशाह की मृत्यु हो गई? तो युद्ध के समय जो है आ, आ, ये जो मुस्लिम रूलर है ये बारूद का इस्तेमाल करते थे, गोले बारूद का। तो बारूद के कारण, बारूद में विस्फोट हो जाने के कारण खुद की मृत्यु शेरशाह की हो गई थी। कौन से अभियान के समय? याद रखिएगा इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन डी, कालिंजर अभियान के समय जो है शेरशाह की मृत्यु बारूद में विस्फोट हो जाने के कारण हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि शेरशाह कालीन प्रशासन में फौजदार था। तो ये फौजदार जो पोस्ट था ये शेरशाह कालीन जो प्रशासन व्यवस्था थी, फौजदार को क्या कहते थे? तो फौजदार को जो है कोषाध्यक्ष दिए बोला जाता था, ठीक है, कोषाध्यक्ष को ही फौजदार बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है शेरशाह कालीन प्रशासन के कानूनगो का काम क्या था? तो देखिए शेरशाह कालीन प्रशासन में कानूनगो, कानूनगो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कानूनगो का क्या काम होता था? उस समय कानूनगो का काम होता था भूमि संबंधी रिकॉर्डों को रखना, ठीक है, भूमि संबंधी रिकॉर्डों को रखना ही कानूनगो का काम होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शेरशाह ने असरफी, रुपया और दान इन नामक के नए सिक्के चलवाए थे। वे किन धातुओं यानी कि वे जिन धातुओं से बने होते थे वे हैं। तो यानी कि असरफी, रुपया और दान ये किन धातुओं से बने होते थे? तो देखिए फ्रेंड्स ये जो है वो सोना, चांदी और तांबे के बने होते थे। सोना, चांदी और तांबे के बने होते थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि हमीदा बानू बेगम थी, तो हमीदा बानू बेगम कौन थी? तो हमीदा बानू बेगम जो है अकबर की माता का नाम था, अकबर की माता का, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर ने साम्राज्य विस्तार का आरंभ किस विजय से किया? तो अकबर जब गद्दी राजगद्दी पे आए तो उन्होंने जो है अपने विस्तार, अपने क्षेत्र साम्राज्य के विस्तार का जो है प्रारंभ वो कहाँ से किए थे? तो वो जो है वो मालवा में विजय से उन्होंने जो है अपने साम्राज्य विस्तार का प्रारंभ करा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर का सबसे अंतिम विजय अभियान था, तो अकबर के द्वारा सबसे लास्ट विजय अभियान जो चलाया गया था वह कौन था? और वो था असीर, असीरगढ़ विजय, ठीक है, ये असीरगढ़ मध्य प्रदेश में स्थित है और यहीं पे उन्होंने जो है अंतिम विजय अभियान चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर ने किसे कविराज स्लैश कविराय की उपाधि दी थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो कविराज और कविराय की उपाधि जो है यह किसे दी गई थी? यह दी गई थी बीरबल को। किसके, किसको? बीरबल को। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि दहशाला बंदोबस्त किससे संबंधित है? तो दहशाला बंदोबस्त जो था वह किससे संबंधित था? यह संबंधित था टोडरमल से। टोडरमल के द्वारा ही जो है दहशाला बंदोबस्त और जमीन से संबंधित लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शासक बनने के बाद 12 अध्यादेश जारी करने वाला मुगल बादशाह था। तो कौन सा वह मुगल बादशाह था जो शासक बनने के बाद 12 अध्यादेश के नाम से जो है उन्होंने अध्यादेश जारी करा था, 12 अध्यादेश। तो ये जो शासक थे वो थे जहांगीर। जहांगीर के द्वारा ही 12 अध्यादेश नामक अध्यादेश जारी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है? तो मेवाड़ से युद्ध और चित्तौड़ की संधि जो है किसकी शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि रही थी? यह रही थी जहांगीर की। ठीक है, इन्होंने जहांगीर ने जो है मेवाड़ से युद्ध करा था और इन्होंने ही चित्तौड़ की संधि करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मराठों एवं अफगानों को मनसबदारी प्रथा में शामिल करने वाला प्रथम मुगल शासक था। तो मराठों को और अफगानों को जो है मनसबदारी, ये एक रैंक होता था, एक पोस्ट होता था, दिया जाता था जब मुस्लिम रूलर जो है चढ़ाई करते थे और जब जीत जाते थे तो वहाँ के जो राजा होते थे या बड़े-बड़े मंत्री होते थे या बड़े-बड़े जो है लीडर्स होते थे, तो उनको जो है मनसब नाम से एक पोस्ट दिया जाता था अपने आर्मी में। तो मनसबदारी नामक जो है प्रथा शामिल करने वाला प्रथम मुगल शासक था। और मराठों और अफगानों को मनसबदारी में किन्होंने सबसे पहले इंक्लूड करा था? तो देखिए ये थे जहांगीर। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट होगा। जहांगीर के द्वारा जो है मराठों और अफगानों को मनसबदारी प्रथा में शामिल किया गया था सर्वप्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शाहजहां ने किसे शाह इकबाल एवं शाह बुलंद की उपाधि दी थी? तो ये शाह इकबाल और शाह बुलंद दो जो उपाधि दी गई थी, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह किसे दी गई थी? यह दी गई थी दारा शिकोह को। किसे दी गई थी? दारा शिकोह को, ऑप्शन ए। एंड फ्रेंड्स, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि दारा शिकोह एवं औरंगजेब के मध्य हुए उत्तराधिकारी युद्ध में सबसे निर्णायक युद्ध कौन माना जाता है? तो दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में जो युद्ध हुआ था किस चीज़ के लेके, उत्तराधिकारी के लिए, उत्तराधिकारी बनने को लेके, तो इसमें सबसे निर्णायक युद्ध कौन सा माना जाता था? यह युद्ध माना जाता था सामूगढ़ का युद्ध। एंड फ्रेंड्स, आज का आपके लिए क्वेश्चन है कि ये दारा शिकोह और औरंगजेब के मध्य में जो युद्ध हुआ था उत्तराधिकारी बनने के लिए और सामूगढ़ का जो युद्ध हुआ था, इसमें विजयी कौन बना था? ठीक है, विजयी कौन बना था, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और साथ ही साथ ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।